Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे हेल्दी और टेस्टी आयरन और विटामिन C से भरपूर amla ki mithi chutney की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। amla ki mithi chutney बनाने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम आंवले लिए हैं। सबसे पहले हम इनको बॉईल कर लेंगे। तो आंवलों को बॉईल करते वक्त हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर तब तक बॉईल करेंगे जब तक आंवले सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर हमने आंवलों के सॉफ्ट होने तक इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक बॉईल कर लिया है। ये देखिए, ये अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन्हें रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने आंवलों को रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद इसमें से सारे बीज अलग कर लिए हैं। रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद हमने इसके बीज निकाल लिए और अब हम इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। और chutney बनाने के लिए हमने जो आंवले पीस कर रखे हुए हैं उसे एक पैन में ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हमने 250 ग्राम गुड़ लिया है, यानी कि 250 ग्राम आंवलों के लिए हम इस chutney में 250 ग्राम गुड़ ऐड करेंगे और इसे गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस chutney को बनाते वक्त हम शुरू से ही गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। झटपट और कुछ ही मिनटों में बनने वाली आंवले की ये chutney बहुत ही हेल्दी है। इस chutney को आप रूम टेम्परेचर पर एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं और फ्रीज़ में इस chutney को आप तीन से चार महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुड़ मेल्ट हो चुका है और हमने इसे आंवलों के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें कुछ पाउडर्ड मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ़ टी स्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून काला नमक। तो यहाँ पर आप नमक की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इन सारे मसालों को हम इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और chutney को हम लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे, लेकिन बीच-बीच में इसे चेक कर लेंगे ताकि नीचे दाग ना लग जाए। तो देखिए, अभी इस chutney को लो फ्लेम पर पकते हुए सिर्फ पाँच मिनट हुई है, लेकिन आप देख सकते हैं कि chutney कितनी पतली है, यानी कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी रनी है। तो अभी भी हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक ये गाढ़ी ना हो जाए।
तो यहाँ पर हमने इस chutney को लो फ्लेम पर तब तक पकाया जब तक ये गाढ़ी ना हो जाए। तो शुरू से लेकर अब तक हमने इसे 10 मिनट के लिए पका लिया है और ये इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। साथ ही में हमारी हेल्दी और टेस्टी झट से बनने वाली आंवले की मीठी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल, यूनिक और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।